यिसु अपनी सेवकाई शुरू करदा है शैतान दी परिख्या जितन तों बाद यिसु पुवित्र आत्मा दी शक्ती नालपार के गलील दे इलाके वेच आया जिते ओ रहा सी यिसु सिख्या दिन्दा होया जगा जगा गया सब उस दी परशंसा करदे सन यिसु नासरदे नगर वेच गया जिते ओ आपने बजपन वेच रहनदा सी सब दे दिन ओ मंदर वेच गया ओन्ना ने उस दे हाथ वेच पणन लई ये साया नबीदी पोथी दित्ती यिसु ने पोथी खोली अते लोककान लई उस दा एक पाग पढ़या यिसु ने पढ़या परमेशर ने मैनू अपना आत्मा दित्ता है के गरीबानू खोशकबरी सुनावा बंदुआनू अजादी अन्यानू देखन अते दब्या होयानू छुटकारे दा परचार करा ए परमेशर दी मंजूरी दा वरा है तद यिसु बैठ गया अर एक ने उसनू गौर नाल देख्या ओ इस वचन दे पाग नू जान दे सन जो उसने हुने पढ़या सी ओ मसीन आल संबंदत सी यिसु ने कहा मैं जो वचन पढ़े हन ओ अज तो हड़े वेच पूरे होय सब लोग हैरान सन उनना ने कहा कि ए युसु दा पुत्तर नहीं है तद यिसु ने कहा ए सच है कि कोई भी नभी अपने पिंडवेच स्विकार नहीं कीता जान्दा एलिया दे समे इसराइल वेच बहुत सारियां विद्वा सन पर जदों साढ़े तिन साल लई अकाल पै गया पर मेशर ने एलिया नू इसराइल वेच विद्वा दी मदद करन लई नहीं पेजया पर इस दी बजाए दूसरे देश वेच विद्वा कोल पेजया यिसु ने लगातार कैना जारी रख्या अते अलीषा दे दिनावेच इसराइल वेच बहुत सारे लोग चमडी दी बिमारी नल बिमार सन पर अलीषा ने उनना विच्चों किसे नू भी नहीं चंगा कीता उसने सिर्फ नामान नू ही चंगा कीता जो इसराइल दे दुश्मना दा कमांडर सी जड़े लोक येसुनु सुन रहे सन ओ यहुद्धी सन जदों ओन्ना ने उसनु एक एंदे सुनेया ताँ ओ उस उत्ते गुसे होई नासरत दे लोकाने येसुनु मंदर विच्चों खेचके बहार कार दित्ता अते उसनु पहाडी दे किनारे को लै आए ताँ जो उसनु तक्का दे के हेठा सोट देन पर येसु लोकान विच्चों निकल गया अते नासरत्तों बहार चलया गया तद येसु गलील दे सारे लाके विच गया अते एक वड़ी पीड उस दे कोल आई ओ उसकोल बहुत सारे बिमार जो अपाहिज लोकानु लैके आए जिनना विच अन्ने, लंगडे अते गुंगेवी सन अते येसु ने उनानु चंगा कीता बहुत सारे लोक जिननानु पूत चिंबडे होए सन येसु को ल्यान दे गए येसु दे हुकम अनुसार, पूत लोकान विचों बहर आए अते आम तौरते एक एंदे सन तुँ परमेशर दा पुत्तर हैं लोकान दी पीड हैरान होई अते परमेशर दी मेमा कीती तद येसु ने बारा आदमी चुणे अते ओ चेले कहाए चेले आने ये सुनल यात्रा कीती अते ओस कोलों परमेशर दे राजदियां गल्ला सिखियां